नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Swara Unacademy classes पर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि गणितीय Triangle चल रहा है, चैप्टर Triangle है, त्रिभुज, और इसकी एक्सरसाइज चल रही है 6.2। इसमें से कुछ क्वेश्चंस पिछले वीडियो में लगाए जा चुके हैं। अगर आपको देखने हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं यूपी बोर्ड क्लास टेंथ में, या फिर आप इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ से आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जा सकते हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर जो सेवेंथ है उसे हमें यहाँ पर लगाना है। इसके पहले के क्वेश्चन सॉल्व किए जा चुके हैं सारे। देखिए प्रमेय 6.1 का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से होकर दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। याद कीजिए, यानी कहने का मतलब कुछ ऐसा है कि ये अगर एक त्रिभुज है इस तरीके से, तो इसको समद्विभाजित करने वाला जो ये दोनों भुजाएं होंगी, ये दोनों बराबर कटेंगी और ये समांतर होंगी। कुछ ऐसा इन्होंने यहाँ बताया है। इस चीज़ को हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ जो त्रिभुज है, उन्होंने कहा कि ये जो प्रमेय है 6.1, इसका जिसका प्रयोग करना है, इस प्रमेय को हम कहते हैं कि ये थेल्स प्रमेय है। इसको हम थेल्स प्रमेय कहा जाता है और इसी के समांतर खींची जाएगी और ये तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। इसी को हमें देखना है। यानी आप ये क्लास नाइन्थ में जो है थेल्स प्रमेय, ये आप समझिए, थेल्स प्रमेय की हम बात यहाँ पर कर रहे हैं, ये चीज़ यहाँ पर है। आइए इसको हम सॉल्व करते हैं, किस प्रकार हमें लगाना है, एक एक चीज़ को समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिखेंगे कि हमें ज्ञात है, यहाँ क्वेश्चन नंबर जो सेवन है हमारा, इसमें हम लिखेंगे कि हमें एक एक चीज़ लिखिए आराम से, हमें, और अपनी नोटबुक और ये सब चीज़ें निकाल लीजिए, बुक भी सामने रख लीजिए। ज्ञात है कि एक त्रिभुज ए बी सी में भुजा ए बी ए बी का मध्य बिंदु मध्य बिंदु डी, अब समझिए डी तथा ए सी पर ई इस प्रकार इस प्रकार है कि आप समझिए, हम जो त्रिभुज यहाँ बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो त्रिभुज समझिए, ये त्रिभुज हमारे पास ए बी सी ये है। अब इसमें आप देखिए, उन्होंने कहा ये इसके समांतर है, ये इसके समांतर है, समांतर यहाँ पर उन्होंने बताया ये इसके समांतर है बी सी के, इसको हम कहेंगे डी और इसको कहेंगे हम ई। अब उन्होंने कहा कि जो दो भुजाओं को, जो तीसरी भुजाओं को समद्विभाजित करेगा, हमने मान लिया कि इनको ये समद्विभाजित कर रही है। तो यहाँ हम लिख देंगे जो हमको यहाँ सिद्ध करना होगा, यानी तो हम लिख देंगे कि डी ई समांतर है किसके, जो चीज़ आपको डायग्राम में दिख रही बस उसी को लिखना है। यहाँ क्या लिख देंगे, जो अभी तक हम पढ़ते आए, मूलभूत, मूलभूत समानुपातिकता, समानुपातिकता प्रमेय, समानुपातिकता प्रमेय से। तो यहाँ जैसे हमने लिखा वैसे आपको क्या मिल जाएगा, ए डी बटे, यहाँ आप लिखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, देखिए अगले पन्ने पर हम लिखे दे रहे हैं। तो यहाँ जैसे आपने लिखा तो आपको यहाँ मिल जाएगा A D divided by D B equal to A E बटे ई सी। ये चीज़ आपको यहाँ मिल जाएगी। आपको ये तो समझ में आ ही रहा कुछ इस तरीके का ये डायग्राम है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है और ये ई है। इसी को हमें यहाँ पर समझना है। तो ये चीज़ हमने जैसे लिखी, अब इसके बाद परंतु ए बी का मध्य बिंदु डी है, ये जो है डी ये मध्य बिंदु है, तो डी मध्य बिंदु, मध्य बिंदु ए बी पर, है, ये चीज़ है। तो जैसे ही है तो उस प्रकार हम क्या लिख सकते हैं, देखिए A D equal to D B लिख सकते हैं, यानी इनका अगर हम रेशियो की बात करें तो ए डी बटे D B equal to one ये हो जाएगा। तो एक समीकरण हमारे पास यहाँ है ये वाली, और एक समीकरण हमारे पास दूसरी हो गई। तो ये दो समीकरण हो गई। दोनों समीकरण के अगर माध्यम से हम लिखना चाहेंगे तो हम क्या लिख सकते हैं, देखिए अब एस ए ई बराबर जो यहाँ पर दिया गया है ये, ये ए ई बराबर ए ई बटे ए सी यानी ए ई बराबर ई सी भी हम यहाँ आसानी से लिख सकते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे समीकरण एक और दो से। तो यहाँ क्या है, ए डी ए ई बटे ई सी इक्वल टू वन। तो यहाँ सीधा सा मतलब इसका हो जाएगा E E A equal to E C. इस प्रकार जो हमारे पास आएगा तो इसको हम लिख सकते हैं आसानी से। देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं कि जो ई है भुजा, भुजा ए सी यानी जो दूसरी तरफ थी साइड का मध्य बिंदु है, का, का मध्य बिंदु है। अतः, अतः उक्त, इसमें लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, उक्त से सिद्ध होता है कि एक त्रिभुज के मध्य बिंदु से होकर से होकर होकर दूसरी भुजा के, के समांतर खींची गई खींची गई रेखा तीसरी, यानी जो आपका क्वेश्चन था उसी को लिखना है। आप समझ गए होंगे जो हम लिख रहे हैं यहाँ पर, लेकिन ये लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपकी बोर्ड क्लासेस हैं कि भुजा को समद्विभाजित करता है, बस इतना लिखना है। ये आप देख के अगर किसी को समस्या हो रही है तो आप क्वेश्चन में ही जो लिखा है उसे ही आप देखकर लिख सकते हैं आसानी से, और इतना कोई कठिन काम नहीं है, करती है। ये है, इस चीज़ को आसानी से लिख सकते हैं। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, आपके समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं प्रमेय जो हमारे पास सिक्स पॉइंट टू है का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं, कोई दो भुजाएँ के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा, अब इसका उल्टा है, वहाँ हमने समांतर रेखा से मध्य बिंदु सिद्ध किया था। अब उन्होंने कहा कि दोनों जो मध्य बिंदु है उसको मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होगी कि नहीं होगी, यानी जो सामने वाली तीसरी भुजा होगी उसके समांतर है कि नहीं। यानी इनका कहने का मतलब ये था कि ये है कोई, अब ये मध्य बिंदु है दोनों, ये मध्य बिंदु है और ये मध्य बिंदु है, तो क्या इस वाली रेखा के ये समांतर होगी कि नहीं होगी, ये हमें चेक करके बताना है। इसको भी उसी तरीके से सिद्ध करना है। तो आइए शुरू करते हैं इसको भी। क्वेश्चन नंबर हमारे पास आठ, एट क्वेश्चन नंबर यहाँ पर। तो इस क्वेश्चन नंबर एट में जो हमारे पास डायग्राम है, देखिए ये छोटा सा डायग्राम हम यहाँ बना देते हैं। इसमें ये रहेगा ए बी सी हो गया। अब यहाँ आप देखिए इसमें क्या है, ये इसके बराबर है, ये भुजा इसके बराबर है, ये हमारा डी हो जाएगा और ये हमारा ई हो जाएगा। सेम नामांकन है, बस यहाँ हमें समांतर सिद्ध करना है और हमें अनुपात चीजें बाकी दी गई हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे ज्ञात, कि हमें ज्ञात है, क्या ज्ञात है, देखिए ज्ञात है त्रिभुज ए बी सी, ठीक, भुजाएँ जो हैं डी लिख देते हैं यहाँ पर डी और ई मध्य बिंदु हैं भुजा ए बी व ए सी क्रमशः, ये हमने लिख दिया। आप समझ लगे, आपको यहाँ दिख भी रहा है, आप आसानी से उसको लिख सकते हैं। तो जैसे ही हमने लिखा कि ये मध्य बिंदु हैं, तो आप क्या लिख दोगे, देखिए आपको तुरंत पता चल जाएगा कि आप लिख सकते हो कि A D equal to D B, और दूसरी चीज़ क्या लिख सकते हो, A E equal to E C, ये चीज़ लिख सकते हो। ये इक्वेशन आपकी फर्स्ट हो गई और ये इक्वेशन आपकी सेकंड हो गई, इस तरीके से। अब आप देखिए, जैसे ही आप ये चीज़ लिख दोगे तो आपको यहाँ पर जो चीज़ें मिलेंगी उनको आप कैसे सॉल्व करोगे इसको हमें देखना है। तो यहाँ पर आप इन दोनों समीकरण को इजी वे में लिख सकते हो और यहाँ आसानी से इसको ले सकते हो, पैरेलल ले सकते हैं। तो वन के बराबर ये भी आ जाएगा और वन के बराबर <clears throat> ये भी आ जाएगा। तो देखिए इसको कैसे लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे यहाँ पर A D divided by B D equal to one. इसी प्रकार यहाँ इधर लिख दीजिए, इसी प्रकार जो हम लिखेंगे वो क्या हो जाएगा, ए ई बराबर बटे E D equal to one, ये चीज़ हमारे पास आ जाएगी। दोनों इक्वल के रूप में है, यानी अनुपात दोनों के उसी तरीके से बराबर आ रहे हैं। तो यहाँ जो चीज़ हम लिखेंगे तो उसके बराबर क्या आ जाएगा हमारे पास, उसके बराबर हमारे पास आ जाएगी चीज़। तो आसानी से उसको हम यहाँ पर ड्राइव कर सकते हैं। लिख देंगे कि दोनों समीकरणों के अनुसार हमारे पास क्या आ जाएगा कि A D divided by B D equal to A E divided by E D, या इस जगह पर हम इसको डी कर दें, इसको बी कर दें, तो ये भी चीज़ यहाँ हम कर सकते हैं। तो ये चीज़ देखिए दोनों के अनुपात बराबर हो गए, तो इसलिए यहाँ क्या हो जाएगा कि जो हमारे पास लाइन है यानी डी ई समांतर हो जाएगी बी सी के। यही हमें यहाँ सिद्ध करना था। फिर आप वही चीज़ लिख सकते हैं कि त्रिभुज जो दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होगी। आप आसानी से इस चीज़ को लिख सकते हैं। ये क्वेश्चन नंबर आपका एट था। अब क्वेश्चन नंबर हम आपका नाइन सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में इन्होंने क्या बताया है कि एक जो है ए बी सी डी एक समलंब दिया गया है, उसमें बताया गया है कि ए बी समांतर होगी डी सी के तथा इसके विकर्ण परस्पर ओ बिंदु पर मिलते हैं, यानी कुछ इस तरीके का आप समझिए हमें समलंब दिया गया। अब उन्होंने कहा कि जो ये विकर्ण हैं, जो हमने विकर्ण बनाए, ये बिंदु ओ पर मिल रहे हैं और ये हमारा त्रिभुज समलंब है ए बी सी डी है और इसमें समांतर है ए बी यानी ये भुजा और इस भुजा के समांतर है यहाँ पर। तो ये चीज़ अब उन्होंने कहा कि ओ ए यानी ये भुजा डिवाइडेड बाई ओ बी यानी ये भुजा, उसी तरीके से ओ सी इधर की और ये ओ डी जो है हमारी अनुपातिक होंगी। तो ये चीज़ यहाँ पर है। तो आइए इनको लगाते हैं सवाल को। सवाल नंबर हमारे पास नौ है। सवाल नंबर नौ को हम सॉल्व करेंगे यहाँ पर। तो हम सबसे पहले बना लेते हैं समलंब। तो यहाँ हमारे पास ये रहा आपका एक समलंब, ए रहा ये, ये बी रहा, ये सी रहा और ये डी रहा। इनके विकर्ण बना देते हैं इस तरीके से, इनके विकर्ण बन गए, इनके विकर्ण बन गए। तो ये विकर्ण जो है कहाँ मिलेंगे? ओ पर मिलेंगे, ओ पर मिलेंगे। एक कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा आपको, ये कंस्ट्रक्शन कर लीजिए, ये ई से आप यहाँ पर मिला लीजिए। अब यहाँ हमें गिवन क्या है यानी ज्ञात लिख लीजिए कि ज्ञात क्या है। तो जब ज्ञात आप लिखेंगे तो आप लिखेंगे समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी और क्या है, ए बी समांतर है डी सी के। देखिए ये चीज़ इसके समांतर है, यहाँ पर ये चीज़ आपको यहाँ समांतर मिल जाएगी इस प्रकार। तो जैसे ही आपने लिखा तो और विकर्ण ए सी, ए सी और, और बी डी परस्पर ओ बिंदु पर मिलते हैं, मिलते हैं। ये चीज़ आप यहाँ आसानी से लिख सकते हैं, आप समझिए। अब इसके बाद आपको क्या करना होगा कि आप इसी जगह पर आगे से सॉल्व करेंगे। तो जब सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ कैसे, अब इसके आगे इतनी चीज़ हमने लिख दिया और बाकी कंस्ट्रक्शन लिख दिया। तो अब हम त्रिभुज कौन सा लेंगे, तो अब एक Triangle लेंगे, इसी में देखिए A D C, A D C. अब देख लीजिए ए डी, यहाँ जो हमें लेना है वो लेना है ए डी सी। देखिए जिस तरह हम गए हैं वही चीज़ इसमें करनी है, इतना हमें लेना है। तो ये चीज़ आप लेंगे तो अब देखिए इसमें आपको क्या मिलेगा, देखिए यहाँ ए से चले डी पे गए, सी से चले ए पर आए। अब आप देखिए इसमें जो आपको मिलेगी वो क्या मिलेगी, देखिए यहाँ पर ये एक लाइन सीधी मिल रही है तो ये मिड पॉइंट इसका हो जाएगा। तो इसमें जैसे ही हमने रचना कर रखी है, यानी हम कह देंगे कि ओ ई समांतर है किसके, डी सी के, तो ज-, इसमें हमारा प्रमेय लग जाएगा कौन सा, वही मूलभूत समानुपातिकता। यहाँ जो हमारा नियम लगेगा वो समानुपातिकता प्रमेय लग जाएगी। तो जैसे ही प्रमेय लग जाएगी वैसे हम क्या लिख देंगे, A E divided by E D equal to A O divided by C O. ये हमारी समीकरण फर्स्ट हो जाएगी। इसी प्रकार हम दूसरे साइड को ले लेंगे। दूसरा साइड हमारा क्या है, आप देखिए यहीं पर दूसरा साइड जो हमारे पास आएगा उस साइड में हम क्या लिख सकते हैं, ये वाला एक प्रमेय ये साइड हमारी मिलेगी। तो यहाँ भी वही चीज़ हम इसको क्या ए बी डी जो हमारे पास आएगी उसको हम क्या ले सकते हैं, देखो ए हमारे पास अगला वाला आएगा, ए से चलेंगे बी लेंगे और ये ले लेंगे, इसको कंसिडर कर लेंगे। तो यहाँ से भी हमें ओ ई की रचना उसी तरीके से मिल जाएगी और जैसे ही वो चीज़ मिल जाएगी तो हम उसको भी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए दूसरे में क्या मिल जाएगा आपको, दूसरी रचना में आपको यहाँ मिल जाएगा त्रिभुज ए बी डी है और इसमें हमको ओ ई समांतर मिल गया ए बी के। अब इसमें फिर से वही नियम, तो यहाँ हम जो लगाएंगे वो E D divided by A E equal to यहाँ पर जो हमारे पास आएगा वो डी ओ बटे जो आएगा वो बी ओ के हो जाएगा। इसी प्रकार इसको अगर हम लिखना चाहें तो आप कैसे लिखेंगे, देखिए A E divided by E D equal to पलट दिया इसको और B O divided by D O हम इसको लिख देंगे। अब जो समीकरण हमारे पास दूसरी होगी, ये पहली थी, ये दूसरी थी, दोनों समीकरण से समीकरण एक और समीकरण दो के माध्यम से, दो के माध्यम से, तो दो के माध्यम से हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, आसानी से इस चीज़ को लिख सकते हैं कि A E divided by E D equal to B O divided by D O equal to A O divided by C O. तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि B O divided by D O D O equal to A O divided by C O. तो जो फाइनल आंसर हमारा बनेगा उसको हमने क्या लिख दिया, A O B O equal to C O divided by D O. तो इस प्रकार ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाता है, आसानी से इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। अब इसके बाद एक क्वेश्चन आता है हमारा, देखिए यहाँ पर अगला जो क्वेश्चन आएगा तो उसको हम देख लेते हैं कि एक चतुर्भुज है ए बी सी डी, विकर्ण परस्पर बिल्कुल उसी तरीके से, और यहाँ ए ओ बी ओ सी ओ और डी ओ बिल्कुल, क्या ये समलंब होगा? जब यहाँ समलंब दिया था, अब यहाँ हमें जो है यही चीज़ प्रोवाइड करके समलंब पूछा गया, यानी इसके जस्ट रिवर्स पूछा गया है। यहाँ जो चीज़ हमें निकालनी थी क्वेश्चन नंबर नौ में, वो चीज़ यहाँ पर दसवें में गिवन है, और जो यहाँ पर फाइंड आउट करनी थी, जो यहाँ पर हमें दिया था वो हमें यहाँ फाइंड आउट करना है। तो बिल्कुल सवाल सेम है, बस उसको रिवर्स सवाल को लगा देना है। तो हमारे पास जो बनेगा ये देखिए, ये इस तरीके से हमने इसका डायग्राम बनाया, तो वही डायग्राम है बिल्कुल हूबहू उसी तरीके से ए बी सी डी है। यहाँ पर हमने क्या लिखा, ये हमने ई लिख दिया, ये हमारा ओ हो गया। इसमें भी हमें जो ज्ञात है, जो हमें ज्ञात है वो क्या है, ए ओ बटे B O equal to C O D O, ये हमें ज्ञात है। जब ज्ञात है तो इसकी वजह से हम क्या लिख सकते हैं कि ओ बिंदु ओ से ओ ई समांतर होगी डी सी या ए बी जो है। जब इतनी चीज़ें हो जाएंगी तो यहाँ हम लिख देंगे कि त्रिभुज ए डी बी, यहाँ ए डी बी में जो है, जैसे हमने मूलभूत समानुपातिकता प्रमेय लगाई तो आपको तुरंत इसमें मिल जाएगा D E divided by E A, आप अपने डायग्राम में देख सकते हैं जो हमने बनाया था, equal to O D divided by B O. इसी प्रकार आपके सामने क्या आ जाएगा, ई ए बटे डी ई, इसको हमने पलट दिया और ये हो गया B O divided by O D. ये हमारी समीकरण फर्स्ट हो जाती है। अब हमें इसी प्रकार क्या मिल जाएगा, A O divided by C O equal to B O divided by D O. ये चीज़ हमें यहाँ समीकरण ये दूसरी मिल जाती है। और जैसे ही दूसरी मिल जाएगी हम तीनों को बराबर रख देंगे, लिख देंगे कि समीकरण एक और दो से क्या लिखेंगे, E A divided by D E equal to B O D O equal to A O बटे सी ओ। ये चीज़ है। अर्थात हम क्या लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं, भुजाओं ए डी, भुजाओं ए डी और ए डी और ए सी पर स्थित क्रमशः क्रमशः बिंदु ई और ई और ओ इन्हें एक ही अनुपात में बांटते हैं। ये चीज़ हमें लिखना ज़रूरी है, क्योंकि जितनी लैंग्वेज लिखेंगे उतना ही मार्क्स पाने की आवश्यकता, यानी मार्क्स पाना आसान हो जाएगा और जो भी कॉपी चेक करेगा उसे भी आसान यहाँ लगेगा। तो ये हमने लिखा, यहाँ हम लिख सकते हैं ओ ई समांतर किसके होगी, डी सी, डी सी के। इसी तरीके से यहाँ लिख सकते हैं आगे ए बी समांतर किसके मिल जाएगी हमें, डी सी के। और फाइनली हमें क्या मिल जाएगा, देखिए फाइनली हमें मिल जाएगा कि देखिए दो चीज़ें मिली, एक तो ओ ई मिली थी हमें, एक बार फिर से लिख दीजिए डी सी के, और एक ओ ई ही समांतर मिली ए बी के। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि डी सी समांतर हो जाएगी ए बी की। और जैसे हमने लिखा कि ये दोनों चीज़ें समांतर हो जाएंगी तो हम कह सकते हैं कि कि हम कह सकते हैं कि जो ये चतुर्भुज है हमारा ए बी सी डी एक समलंब है। ठीक, ये चीज़ आपकी समझ में आ गया होगा। तो इस प्रकार ये चैप्टर हमारा 6.2 जो है कंप्लीट होता है। आप मिलेंगे आपको 6.3 के साथ और उसकी जो प्रमेय होंगी उनको पहले सॉल्व करेंगे, फिर उसके बाद उनकी एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सवालों के साथ। आप ये लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना ना भूलें। देखते रहें। जय हिंद, जय भारत।